तो गाइस आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं इंडिया की 10 सबसे कम कीमत में मिलने वाली पैनोरामिक sunroof वाली कार। अब पैनोरामिक sunroof वाली कार की बात करने से पहले sunroof के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। पहले गाइस sunroof को एक लग्जरी फीचर माना जाता था और महंगी कार्स में ही sunroof का फीचर हमें देखने को मिलता था, लेकिन आजकल धीरे धीरे टेक्नोलॉजी के अपग्रेडेशन की वजह से मास मार्केट के लिए कार बनाने वाली कंपनीज भी अपने एंट्री लेवल मॉडल्स में sunroof ऑफर करने लगी हैं। जैसे कि अभी हुंडई ने अपनी प्रीमियम हैचबैक कार i20 को sunroof के साथ लॉन्च किया है और लगभग लगभग सभी कॉम्पैक्ट SUV cars जैसे कि सोनेट, हुंडई वेन्यू, टाटा नेक्सॉन, लगभग सभी कॉम्पैक्ट SUV cars में भी sunroof का ऑप्शन आजकल देखने को मिल रहा है। अब गाइस sunroof भी तरह तरह के आने लगे हैं और जो नॉर्मल sunroof है वो एंट्री लेवल वेरिएंट्स में हमें देखने को मिलता है। sunroof भी गाइस कई तरह की होती है, जैसे कि एंट्री लेवल वेरिएंट्स में जो हमें sunroof देखने को मिलती है वो छोटी sunroof होती है और कम लाइट को अंदर आने देती है और नॉर्मली ये ड्राइवर सीट को ही कवर करती है, फ्रंट रो को। इसके बाद आती है guys panoramic sunroof. Normal sunroof से पैनोरामिक sunroof ज़्यादा बड़ी होती है और लगभग लगभग कार के फुल रूफ को कवर करती है। ये बेसिकली दो सेक्शंस में डिवाइड होती है, जिसमें रियर सेक्शन जो होता है जो रियर की सीट्स को कवर करता है वो फिक्स होता है और फ्रंट की जो डोर होता है वो ओपन हो जाता है। अभी भी पैनोरामिक sunroof को एक लग्जरी फीचर माना जाता है और ज़्यादातर लग्जरी कार्स में ही ये फीचर हमें देखने को मिलता है। लेकिन आजकल कुछ बजट फ्रेंडली कार्स भी मार्केट में लॉन्च हुई हैं जिनमें हमें पैनोरामिक sunroof का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसके बाद गाइस अब मार्केट में Moonroof भी देखने को मिल जाती है। अब Moonroof और पैनोरामिक sunroof में ज़्यादा अंतर नहीं है, अंतर इनमें बस इतना है कि Moonroof में ट्रांसपेरेंट ग्लास लगा होता है जो कि ज़्यादा हीट एंड लाइट को अंदर आने देता है और वहीं पैनोरामिक sunroof में बॉडी कलर्ड ग्लास लगा होता है। इंडिया जैसी कंट्री में पैनोरामिक sunroof ही अच्छा ऑप्शन है क्योंकि इंडिया एक गर्म कंट्री है और वहीं कहीं ठंडे इलाकों में Moonroof एक अच्छा ऑप्शन है। खैर दोस्तों, इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं इंडिया की 10 सबसे कम कीमत में मिलने वाली पैनोरामिक sunroof वाली कार को और कुछ ऐसी कार्स के बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूं जो कि मार्केट में जल्द ही लॉन्च होने वाली है पैनोरामिक sunroof के ऑप्शन के साथ। कुल मिलाकर 13-14 कार्स को इस वीडियो में कवर किया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं अब कार्स के बारे में ये वीडियो। इस लिस्ट में 10th position पर है Hyundai Creta. Hyundai Creta के SX variant से sunroof का ऑप्शन मिलना स्टार्ट हो जाता है। क्रेटा के SX variant की शुरुआती एक्स शोरूम कीमत 14 लाख रुपए है और गाड़ी की वैसे कीमत की बात करें तो इस कार की शुरुआती एक्स शोरूम कीमत 10 लाख रुपए से शुरू होकर 17,40,000 रुपए तक जाती है। Hyundai Creta India में अभी के टाइम में सबसे कम कीमत में मिलने वाली वैल्यू फॉर मनी sunroof के ऑप्शन के साथ मिलने वाली कार है। आपको भी मालूम ही होगा कि जब से Hyundai ने अपनी नेक्स्ट जनरेशन क्रेटा को लॉन्च किया है, इस कार के फीचर्स, इंजन ऑप्शंस और इसके लुक्स की वजह से क्रेटा को इंडिया में काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जा रहा है और SUV car के सेगमेंट में क्रेटा भारत में सबसे ज़्यादा पसंद की जा रही है और सबसे ज़्यादा बिकने वाली कार बन चुकी है।
लिस्ट में अगली कार है टाटा हैरियर। टाटा हैरियर भी इंडिया में एक काफ़ी अच्छी SUV car है और रिसेंटली टाटा मोटर्स ने इस कार को अपग्रेड करके इससे छोटी sunroof को हटाकर इसमें panoramic sunroof का ऑप्शन इसमें ऐड किया था। अभी के टाइम में टाटा हैरियर के top end variant XT plus में sunroof का ऑप्शन मिल जाता है और इस वेरिएंट की शुरुआती एक्स शोरूम कीमत 17,30,000 रुपये से शुरू होती है। और वैसे इस कार की कीमत की बात करें तो टाटा हैरियर इंडिया में 14 लाख रुपए से शुरू होकर 20,50,000 रुपये तक की कीमत में मिल जाती है। टाटा हैरियर इंडिया में एक काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी वाली और दमदार कार है, लेकिन इंडिया में लोग इस कार को उतना ज़्यादा पसंद नहीं करते और ये कार उतना ज़्यादा बिक नहीं पाती है और एक अंडररेटेड कार बन के रह गई है। इस कार के कम बिकने की एक वजह यह भी हो सकती है कि यह कार सिर्फ डीजल इंजन के ऑप्शन में ही मिलती है। लिस्ट में अगली कार है MG Hector plus. Morris garage company की MG Hector की सक्सेस के बाद कंपनी ने हेक्टर के 6 सीटर और 7 सीटर वर्जन को इंडिया में लॉन्च किया है। और MG Hector plus में अंतर बस इतना है कि इसमें ज़्यादा सीटिंग कैपेसिटी मिल जाती है। इंजन और इंटीरियर के साथ एक्सटीरियर लगभग सेम ही है। MG Hector plus के टॉप एंड वेरिएंट शार्प में sunroof को ऑप्शन मिल जाता है, जिसकी शुरुआती एक्स शोरूम कीमत 17,50,000 रुपये से शुरू होती है। वैसे MG Hector plus की नॉर्मल वेरिएंट्स की शुरुआती एक्स शोरूम कीमत 13,70,000 रुपये के आसपास से शुरू होकर 19,60,000 रुपये तक जाती है। लिस्ट में अगली कार है टाटा सफारी। टाटा हैरियर की तरह ही टाटा सफारी के भी top end variant XT plus में sunroof का ऑप्शन मिल जाता है। इस वेरिएंट की शुरुआती एक्स शोरूम कीमत 18,30,000 रुपये के आसपास से शुरू होती है। गाइस, रिसेंटली ही टाटा मोटर्स ने अपनी 7 सीटर SUV Tata safari को अपग्रेड करके इसे मार्केट में लॉन्च किया और मार्केट में लॉन्च होने के बाद से सफारी को काफ़ी तगड़ा और अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। अभी के टाइम में ये कार इंडिया में MG Hector plus और महिंद्रा XUV 500 जैसी कार से कम्पीट कर रही है। टाटा सफारी की पुरानी जनरेशन के मुकाबले अभी के जनरेशन में दिन रात का अंतर है और नई सफारी को बिल्कुल नए डिजाइन एंड लुक्स, नए प्लेटफॉर्म और नए इंटीरियर एक्सटीरियर के साथ मार्केट में लॉन्च किया गया है और इसमें कई सारे प्रीमियम फीचर्स भी मिलने लगे हैं और इसी वजह से 7 सीटर SUV cars के सेगमेंट में सफारी धमाल मचा रही है अभी के टाइम में इंडिया में। 6th position पर है MG Hector. MG Hector के top end variant MG Hector Sharp में panoramic sunroof का ऑप्शन मिल जाता है। इस वेरिएंट की शुरुआती एक्स शोरूम कीमत 18,40,000 रुपये है और वहीं नॉर्मल हेक्टर की शुरुआती एक्स शोरूम कीमत 13,17,000 रुपये से शुरू होकर 18,90,000 रुपये तक जाती है। यहाँ पर MG Hector plus के मुकाबले अगर आपको MG Hector में panoramic sunroof चाहिए हो तो आपको ज़्यादा कीमत देनी पड़ेगी। लिस्ट में अगली कार है Volkswagen T-Roc. German car company Volkswagen की तरफ से T-Roc India में एक काफ़ी यूनिक और काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। इस कार की बिल्ड क्वालिटी से लेकर आप इस कार में फीचर्स को देखेंगे तो ये काफ़ी कमाल की कार है। Volkswagen T-Roc को इंडिया में सभी यूनिट से बाहर से इंपोर्ट करके इंडिया में असेंबल करके सेल किया जाता है और जब ये कार इंडिया में लॉन्च हुई थी तो धड़ाधड़ करके इस कार की सेल्स हुई और यहाँ तक कि ये कार स्टॉक आउट भी हो चुकी थी।
इस कार की एक और यूनिक बात है कि ये कार सिर्फ एक ही वेरिएंट के साथ इंडिया में लॉन्च की गई है और इस वेरिएंट में पैनोरामिक sunroof को ऑप्शन मिलता है। और भी कई सारे यूनिक सेलिंग पॉइंट है इस कार के, जैसे कि इस कार में 1.5 लीटर के पेट्रोल इंजन के साथ DSG transmission option मिलता है, मतलब डुअल शाफ्ट गियर बॉक्स। ये ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन की एक टाइप है और काफ़ी अच्छी मानी जाती है ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन की कैटेगरी में। DSG automatic transmission option के साथ सेगमेंट में तो कोई कार है ही नहीं, बल्कि 30-40 लाख रुपए की बजट की कार में भी देखें तो आपको मुश्किल से ये फीचर देखने को मिलता है। इंडिया में फॉक्सवैगन टी-रॉक की शुरुआती एक्स शोरूम कीमत 21 लाख रुपए के आसपास से शुरू होती है। लिस्ट में अगली कार है Jeep Compass. American car company Jeep की तरफ से कंपास एक काफ़ी अच्छी कार है इंडिया में और अभी रिसेंटली कंपनी ने इस कार का ग्लोबल डेब्यू भी किया था और जीप कंपास को अपग्रेड करके इस कार का फेसलिफ्ट मॉडल इंडिया में लॉन्च किया है और नई जीप कंपास में पैनोरामिक sunroof को ऑप्शन मिलता है। जीप कंपास के लॉन्गिट्यूड ऑप्शनल वेरिएंट से sunroof को ऑप्शन मिलना स्टार्ट हो जाता है और इस वेरिएंट की शुरुआती एक्स शोरूम कीमत 22 लाख रुपए से शुरू होती है और वहीं जीप कंपास की शुरुआती एक्स शोरूम कीमत 17 लाख रुपए से शुरू होकर 28,30,000 रुपए तक जाती है। लिस्ट में अगली कार है हुंडई टूसॉन। ये एक प्रीमियम SUV car है। हुंडई ने अभी रिसेंटली टूसॉन को अपग्रेड करके मार्केट में लॉन्च किया है। इस कार के बेस वेरिएंट GL में ही पैनोरामिक sunroof को ऑप्शन मिलना स्टार्ट हो जाता है। हुंडई टूसॉन एक काफ़ी अच्छी कार है, लेकिन इंडिया में ये कार एक अंडररेटेड कार बनकर रह गई है। कार के इंडिया में शुरुआती एक्स शोरूम कीमत 22 लाख रुपए से शुरू होकर 27,35,000 रुपये तक जाती है और इस कार के बेस वेरिएंट में ही 22 लाख रुपए में आपको पैनोरामिक sunroof का ऑप्शन मिल जाता है। लिस्ट में अगली कार है MG ZS EV। MG ZS EV एक इलेक्ट्रिक कार है और इंडिया में सबसे कम कीमत में मिलने वाली कार है जिसमें पैनोरामिक sunroof का ऑप्शन मिलता है। ये कार काफ़ी अच्छी कैपेबिलिटीज रखती है इलेक्ट्रिक कार्स के सेगमेंट में और इसी वजह से ये कार टाटा नेक्सॉन इलेक्ट्रिक के बाद दूसरी सबसे ज़्यादा बिकने वाली इलेक्ट्रिक कार है इंडिया में। ये कार इंडिया में दो ही वेरिएंट में मिलती है और इस कार के टॉप एंड वेरिएंट एक्सक्लूसिव में पैनोरामिक sunroof मिल जाती है, जिसकी कीमत 24,18,000 रुपये से शुरू होती है। कार के इंडिया में एक्स शोरूम कीमत 21 लाख रुपये से शुरू होकर 24,18,000 रुपये तक जाती है। इस लिस्ट में आखिरी कार है महिंद्रा अल्ट्रोस G4। Hyundai Tucson की तरह ही अल्ट्रोस G4 भी एक प्रीमियम SUV car है, लेकिन इंडिया में ये कार भी अंडररेटेड ही है। कई सारे डिस्काउंट देने के बाद भी इस कार की सेल्स मुश्किल से होती है और ये कार डिसकंटिन्यू होने की कगार पर है। अभी हाल फिलहाल ये कार दो ही वेरिएंट्स में मिलती है और इस कार के top end variant 4x4 automatic में पैनोरामिक sunroof का ऑप्शन मिल जाता है। कार के इंडिया में शुरुआती एक्स शोरूम कीमत 29 लाख रुपए से शुरू होकर 32 लाख रुपए तक जाती है और sunroof वाला जो वेरिएंट है वो आपको 31,73,000 रुपये के आसपास की कीमत में मिल जाएगा। अब बात करें उन कार्स की जिनमें आपको आने वाले टाइम में पैनोरामिक sunroof का ऑप्शन मिलने वाला है कम कीमत में, तो इस लिस्ट में पहली कार है किया सेल्टोस। अभी हाल फिलहाल जैसे जैसे हुंडई क्रेटा अपने दमखम दिखा रही है मार्केट में, सेल्टोस को अपग्रेड करने की सख्त ज़रूरत हो गई है। जब सेल्टोस को मार्केट में लॉन्च किया गया था तब सेल्टोस मार्केट में लीडिंग कार थी, क्योंकि इसमें बेस्ट इन सेगमेंट फीचर्स मिलते थे।
लेकिन अभी क्रेटा में भी वही फीचर्स मिलने लगे हैं। और सेल्टोस को लॉन्च करते वक्त इसमें कंपनी ने छोटी sunroof ही दी थी, लेकिन अभी आने वाले टाइम में कंपनी इस कार को अपग्रेड करके मार्केट में लॉन्च करेगी, जिसमें आपको panoramic sunroof का ऑप्शन मिला करेगा। बाकी इसके बाद महिंद्रा XUV 500 और स्कॉर्पियो भी panoramic sunroof के ऑप्शन के साथ मार्केट में लॉन्च होने वाली हैं। इन दोनों ही कार्स की नेक्स्ट जनरेशन का काफ़ी बेसब्री से लोग इंडिया में इंतज़ार कर रहे हैं। इसके बाद हुंडई इंडिया में अपनी नई SUV Alcazar को लॉन्च करेगी और शायद इस कार से हुंडई अपनी टूसॉन को रिप्लेस करेगी। अल्काज़र भी एक प्रीमियम SUV car है। अभी इसी महीने अप्रैल में ये कार लॉन्च होने वाली थी, लेकिन कोविड की वजह से इस कार के लॉन्च को पोस्टपोन कर दिया गया है अगले महीने के लिए। और इसके बाद टोयोटा फॉर्च्यूनर, जो कि इंडिया में प्रीमियम SUV car की किंग मानी जाती है, इसमें panoramic sunroof को ऑप्शन नहीं मिलता है। तो आने वाली नई टोयोटा फॉर्च्यूनर का जो फेसलिफ्ट मॉडल आएगा, अपग्रेडेड वर्जन होगा, उसमें आपको panoramic sunroof का ऑप्शन मिला करेगा। तो गाइस ये 5 कार्स हैं जो कि आपको आने वाले टाइम में नहीं देखने को मिलेंगी panoramic sunroof के ऑप्शन के साथ। वैसे गाइस इस लिस्ट से कोई कार छूट गई हो तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। एंड इन सभी कार्स में से आपको पर्सनली कौन सी कार पसंद है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। And for new update on automobile click the subscribe button and hit the bell icon. Thanks for watching.